प्यारे बच्चों, एक गांव में एक कुम्हार रहता था और उसके दो बेटे थे, Ismail और Shafiq. Ismail बुद्धिमान था जबकि Shafiq मूर्ख था। कुम्हार के पास एक गधा भी था। यह उसकी आजीविका थी। जैसे जैसे समय बीतता गया, उसके बेटे जवान हो गए। उनका सबसे बड़ा बेटा उनके साथ मिट्टी के बर्तन बनाता था और उसे बेचने के लिए शहर भी जाता था। वो प्राथमिक विद्यालय तक शिक्षित था, जबकि Shafiq बहुत अक्षम था। उसकी बहन, जिसकी शादी हो चुकी थी और उसका नाम Jiro Mai थी, आकर उनके लिए खाना बनाती थी। Jiro Mai ने अपने भाई को उन दोनों से अभी शादी करने की सलाह दी ताकि उन्हें समय रहते अपनी जिम्मेदारी का एहसास हो सके। कुम्हार ने दोनों पुत्रों का विवाह किया और अब खर्चा बढ़ गया और कुम्हार भी बीमार हो गया, इसलिए उसने समोसे और आलू उसका व्यवसाय फला फूला। थोड़ी देर बाद कुम्हार का निधन हो गया और घर की सारी जिम्मेदारी Ismail पर आ गई क्योंकि Shafiq ने काम नहीं किया। Ismail निसंतान हो गया और उसकी पत्नी ने उससे पूछा कि वो कितने समय तक ऐसे ही रह सकता है। Shafiq को काम करने के लिए कहो, नहीं तो हम यहाँ से चले जाएंगे। उसकी बुद्धि अपने आप समाप्त हो जाएगी। इसलिए Ismail अपने बच्चों के साथ अपने ससुर के पास गया और कड़ी मेहनत करने लगा। इस बीच Shafiq की बचत समाप्त हो रही थी और वो घर का सामान बेचने लगा। पत्नी ने कहा, हमारे पास है इस गधे के सिवा और कुछ नहीं बचा, और हमारे पास खाने के लिए कोई संतान नहीं है। अब हमारा कोई भाई Ismail नहीं है और वो हमारे बुढ़ापे का सहारा बनेगी। यह सुनकर Shafiq बहुत खुश हुआ। फिर गधे का थैला बनाकर स्कूल में छोड़ गया। उसने गधे के गले में कपड़े का थैला लटका दिया और स्कूल की ओर चल दिया। उसके चाचा जेदवान के पीछे दौड़े यह पूछने के लिए कि वे गधे को स्कूल क्यों ले जा रहे हैं। लोगों के घरों में काम करने वाली और मेहनती महिला नसीमा ने भी देखा तो खुलकर हंस पड़ी। गधे के गले में लटका हुआ थैला। दंपति गधे को लेकर स्कूल के गेट पर पहुंचे। गधे ने इतने बच्चों को आगे देखा और स्कूल के गेट पर रुक गया। दंपति ने उसे धक्का दिया और अंदर ले आए। फिर वे मास्टर खालिद के पास गए। मास्टर खालिद ने कहा, हाँ भाई, Shafiq कैसे आया? Shafiq ने कहा, साहब साहब, पढ़ लिख कर हमारे गधे को इंसान बना दो ताकि बुढ़ापे में यह हमारा सहारा बन सके। मास्टर खालिद साहब एक चतुर आदमी थे और इन दोनों मूर्खों को अच्छी तरह जानते थे। मास्टर खालिद कहने लगे कि क्यों नहीं, लेकिन इसकी एक फीस होगी। वैसे तो हमारी फीस ज़्यादा है, लेकिन आपने पूरे साल के लिए केवल पाँच हजार रुपये का भुगतान किया। पाँच हजार सुनकर दोनों के दांत पसीने से तर हो गए। वे गधों को दिन के लिए छोड़ गए और घर आ गए। उनके पास ज्यादा पैसे नहीं थे। उन्होंने अपना पहिया ठेला बेच दिया और मास्टर साहब को फीस का भुगतान किया और फिर खुशी खुशी घर आ गए। दो साल बीत गए और फिर Shafiq ने सोचा, अब मेरा गधा इंसान बन गया होगा, अब हम उसे घर लाते हैं। पति पत्नी दोनों अपने बेटे के गधे को लेने के लिए स्कूल गए और मास्टर साहब से पूछा कि क्या हमारा गधा इंसान बन गया है या नहीं। क्यों न अब आपका गधा पुलिस इंस्पेक्टर बन गया है, लेकिन मैंने इस काम को बड़ी मेहनत से किया है। मैंने इसका नाम शामो रखा। तुम दोनों ऐसे ऐसे थाने में जाओ, वहाँ शामो इंस्पेक्टर है। दोनों बहुत खुश हुए। वे दोनों इंस्पेक्टर से मिलने गए। पूछने पर उसने सामने की ओर इशारा किया। Shafiq ने उसे धूप में एक कुर्सी पर बैठे देखा। पति पत्नी दोनों अपने बेटे को देखकर बहुत खुश हुए और कुछ ही दूरी पर उसके सामने जमीन पर बैठ गए। वे उसे खुशी से देखने लगे कि वो हमें पहचान लेगा। इंस्पेक्टर उसे देखा और फिर दूसरे पर, फिर उसने फिर देखा और Shafiq ने गधे की रस्सी को बाहर निकाला और उसके सामने लहराने लगा। इंस्पेक्टर शमो भ्रमित हो गया और सोचा कि ये दोनों पागलों की तरह क्यों काम कर रहे थे। उसने उन दोनों को अपने पास बुलाया और फिर पूछा कि क्या बात है, तुम दोनों इस तरह क्यों अभिनय कर रहे हो? तो Shafiq ने कहा, बेटा, तुमने हम दोनों को क्यों नहीं पहचाना? तुम गधे हुआ करते थे, फिर हमने तुम्हें स्कूल में भर्ती कराया, इस तरह तुम इंसान बने। अब तुम हमें पहचानते भी नहीं हो। शुरुआत इंस्पेक्टर कहने लगा। तो Shafiq ने सारी बात बता दी। इंस्पेक्टर ने कहा, मुझे मास्टर खालिद के पास ले चलो। तब Shafiq और उसकी पत्नी उसे मास्टर खालिद के पास ले आए। इंस्पेक्टर ने कहा, ये दोनों बहुत ही मासूम और सीधे सादे हैं। आपने उन्हें और मूर्ख बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। फिर उसे Shafiq से कहा, देखो, अगर लोग नहीं पढ़ते हैं तो वे गड़ों की तरह मोड़ बन जाते हैं, लेकिन गड़े कभी इंसान नहीं बन सकते। तुम्हारा गड़ा मास्टर के पास है। माफी मांगी और पाँच हजार की फीस भी वापसी कर दिया। भुगतान कार्तों ने भी इस्तेमाल किया, वापस कर दिया। फिर इंस्पेक्टर शामो अपने घर ले गया और उसे बेटा बन गया और प्रयोग प्रयोजित करना दिया।